हेलो एवरीवन आई हम मीनाक्षी शर्मा वेल्कम टू आर यूट्यूब चैनल अच्पी मेत जुगेशंग लेस्ट आद शेशन वीर या आलहा किस जाती का चंद है आप्शन हैं आपके वरनिक चंद, मात्रिक चंद और दसमात्रिक चंद और आपका समात्रिक चंद तो देखें सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो वीर या आला चंद से बोलते हैं ये आपका जो है क्या होता है देखो जो वीर चंद होता है इसको आला चंदी बोलते हैं ठीक है तो इसमें क्या होता है कि दो दो पदों के ठीक है इसमें जो है दो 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 पदो यहां होती हैं सोलं मादरें होती हैं तो कितने पर यती होती है तो आप जानते हैं यूण आपकी साप की रहल यती होती है यह पर हो दूंप हैं अब आते हैं हम वर्णिक चंद के उपर ठीक यूपसा डिए प्रत्रेख ज चरंद में उसे उसे Appro criticizing जैसे आपका घनाक्ष्री झांद वह वर्निक हम हैनु आता है। इसमें त्रिक से याद रख सकते हैं। य, र, स, त, ज, भ, और न, अब कैसे, म से मगण, य से यगण, र से रगण, स स सगण, तो से तगण, ज से जगण, भ से भगण, न से नगण, ठीके, इस तरह से 8 गण आते हैं आपके ये, ओके जी, अब देखो, दूसरे इसमें option है मात्रिक छंद मात्रिक छंद में क्या होता है मात्रिक जिसमें कि मात्राओं की संक्य के धार पर छंद का निर्मान होता है वो आपका मात्रिक छंद में आता है तो चुपाई जो वो आपकी कौन से इसमें आती है मात्रिक छंद के अंत्रगत ही आती है फिरे इसमें आपका अर्दसम मात्रिक छंद अर्दसम मात्रिक छंद में क्यों होता है कि इसमें दो पंक्तियां होती है और चरण कितने होते है चरण इसमें आपके चार होते है अब इसमें क्या होता है कि जो आपका पहला और तीसरा जरन होता है ठीक में आपकी 14 demand यती होती है जैस इसमें आपका कौन सा Old यह पर जो औप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट है नेक्स स्वेस्ट है पापी मनुजभी आज मुख से राम नाम निकलते इस वाब्य वंगती में अलंकार है भीभावना, उधारण, बीरोधवास और द्रिस्तान तो देखिए अब सबसे पहले हम इन उप्शन को ही एक्स्प्लेन कर लेते हैं भीभावना, भीभावना में क्या होता है? जहां पर कारण का जो है ना होते हुए भी कारे का होना पाया जाता है क्या होता है? कि जहां पर कारण के ना होते हुए भी कारे का होना पाया जाता है जैसे बिनू पग चले सुने बिनू काना ठीक है? वो इसमें आती हैं आपकी फिर आपका है उधारण, उधारण में क्या होता है, उधारण जहां पर किसी भी बात के समर्थन में उधारण किसी बाचक शब्द के साथ दिया जाए, बहाँ पर आपका उधारण अलंकार आता है, फिर आपका विरोध हवास, विरोध हवास में क्यों होता है, कि जहां वास् इस स्थान पर जो है दो समन्य या दोनों विशेश बाक्यों में बिम प्रति बिम भाव होता है उसे उस स्थान पर हम क्या बोलते हैं दिस्थान अलंगकार होता है तो अब यहां पर जो है यह क्वेशन नंबर सेकीं जो है इसका राइट अंसर आफ शी विरोध अवास की किसी कमपनी में नोकरी पाने है तू लिखा जाने वाला जो पत्र होता है वो किस श्रेडी में आएगा देखी ओप्षन है अनौपचारिक पत्र निमंत्रण पत्र व्यवसाइक पत्र और आपका अवेधन पत्र तो अनौपचारिक पत्र क्या होते हैं अनौपचारिक पत्र को लिख रहे हैं वो आपके नोचारी पत्र में आते हैं ने सकीर ओप्षन है आपका निमंतर्ण पत्र निमंतर्ण पत्र में क्या होता है जब किसी वी व्यक्ति को जो है किसी विशेष कार्यक्रम में आपने इमंतरित करना है तो वो जो पत्र भीजा जाता है वो आपका निमं पत्र में यानिकि पेश्यवर और दूसरी कंपनी को जो है वो दिया जाता है बिजनिस जो आपका लेटर होता है ठीक है इसके बाद है नेक्स आप्ष्ण अवेधन पत्र अवेधन पत्र यानिकि या आप जो किसी को तब लिखते हैं जब आपको किसी विव्यक्ति से कोई तो यहां पर अब आपको अंसर बिल्कुत लिएर हो चुका होगा ऑप्ष्ण डी आवेधन पत्र तो किसी विवी कंपनी में अगर आपने नोकरी भी पानी है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा पहले आवेधन करना पड़ेगा नेक्स्ट कोशन है अबिचल राइट अंसर ऑप्ष्ण सी ही है आदतन चूकरता है विचल डिफोर्टर का आपका अरत होता है आदतन चूकरता नेक्स्ट वेशन है नाइका भेद पर अधारित गरंथ रसमंजरी के रचनाकार है तो रसमंजरी के रचनाकार कोन है गरंथ के सूर्दास बिहारी दंदास विद्यापती तो यहां पर जो है इस कोशन का क्या आएगा राइट अंसर देखे ध्यान से लगा यह अंसर आप देखो इसमें जो है आपका हम बता देते हैं राइट अंसर ऑप्ष्ण सी ठीक है नंद डास अब नंद डास की अन्ले रचनाओं के बारे में हम यहां पर बत ववरगीत हो गया रूप मंजरी हुई आपकी फिर आपका रुकमणी मंगल हो गया ठीक है रुकमणी मंगल आदी ये जो है वो आपके नंदास जी की अन्य रचनाये है सो ओप्शन सी करेक्ट है नेक्स क्वेशन है वह कौन सा शब्द है जो प्रायः वह वचन में परियुक्त होता है ओप्शन है देव नेक्स ओप्शन है छात्र नक्षत्र डी प्राण तो इस क्वेशन का क्या हैगा राइट अन्सर रेखो आपका जो देव है वो भी आपका एक वचन में है चात्र एक बचन में नक्षत्र भी एक बचन में आता है लेकिन जो प्राण है वो आपका बहु बचन में ही आता है असो ओप्शन डी बिलकुल करेक्ट है नेक्स ग्वेशन है राम आम खाता है में वाच्य का कौन सा रूप है भावच्य करम बाच्य, कर्तरी वाच्य, उभेवाच्य देखिए आपके तीन ही होते हैं करम बाच्य, भाव बाच्य और कर्तरी वाच्य तो भाव बाच्य में क्या होता है देखो जहां पर भाव की परधानता हो करम बाच्य जहां पर करम की परधानता होती है और करतरी वाचे यानि के जहाँ पर करता की प्रधानता होती है तो यहाँ पर आप देखिए राम आम खाता है आम कोन खाता है राम खाता है तो किसकी प्रधानता है यहाँ पर करता की प्रधानता तो आपको यहाँ पर आप अंसर बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि option C बिलकुल correct है, करतरी वाच्य, next question है, सब्वेस आची शब्द के लिए एक वाक्य है, देखिए, सदा सत्य बोलने बाला, वाए हाथ से कार्य करने बाला, जिसने बहुत कुछ सुना हो, अपनी इच्छा के अनुसार अचरण करने बाला, सदा सत्य बोलने बाला, सबसे बहुत कुछ सुना हो, उसे बहुशृत, क्या बोलते हैं, अपनी इच्छा के अनुसार अचरण करने बाले को क्या बोलते हैं, इच्छा चारी, तो यहाँ पर एक ही option बज़ता है, सब्वेस आची, सब्वेस आची बोलते हैं, बाए हासे कारे करने वाला, सो option B बिल्कुल यहाँ पर correct है, next question है, संभव शब्द का आशे है, जनम, घटित होना, संयोग, उप्रोक्त सवी, तो संभव शब्द का आशे क्या है, देखिए, इसका जनम भी होता है, घटित होना भी होता है, संयोग भी होता है, तो option है, यहाँ पर बिल्कुल आपका correct है, उप्रोक्त सवी D, यह अब हमारा हिंदी सेक्षन से आज का last question है, important है, उधत शब्द का विलोम है, विनिय, अवनती, अनुदार, विनित, तो देखिए, उधत शब्द का विलोम क्या होगा, विनिय, विनिय का आपका विलोम शब्द क्या होता है, अहंकार, अवनती का क्या होता है, उन्नती, वही अनुदार का क्या होता है, उदार होता है, विनीत का क्या होता है उद्धत होता है तो यहाँ पर अब आपका अंसर आपको मिल गया होगा सो इस question का जो है वो आपका right answer है option D उद्धत शब्द का भिलोम होता है विनीत तो यह थी dear experience हमारे हिंदी series से most important MCQs in detail I hope आपको हमारा आज का वीडियो बहुत बसंद आए और आपके लिए जो है आपके एक upcoming exam के लिए जो है वो काफी helpful भी रहने बाला है इसी तरह के और भी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को जूर सब्सक्राइब कर दीजेगा और अपने friends के साथ जो है इस वीडियो को जूर शेयर कीजेगा और अपनी valuable feedback जो है कमेंट सेक्शन में जूर दीजेगा आज इस वीडियो में इतना ही मिरते हम आपसे next वीडियो में इसके next part के साथ तब पिकली thank you have a good day bye bye